हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम डॉक्टर जी पी दायमा है। मैं राजकीय शाकंभर स्नातकोत्तर महाविद्यालय sambhar lake में वनस्पति विज्ञान का सह आचार्य हूँ। आज मैं अपना व्याख्यान कॉम्प्लीमेंट्री जीन अर्थात पूरक जीन पे प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। पूरक जीन क्या होते हैं? जब दो या दो से अधिक स्वतंत्र जीन आपसी सहयोग द्वारा एक ही लक्षण को विकसित करके अभिव्यक्त करते हैं, किंतु इनमें से कोई भी अकेला जीन उस लक्षण को प्रदर्शित नहीं कर पाता है, तो ऐसे जीन पूरक जीन कहलाते हैं। यह जीन एक दूसरे के पूरक होते हैं तथा मिलकर ही एक गुण को प्रदर्शित करते हैं। प्रभावी लक्षण के विकास के लिए दोनों जीनों का प्रभावी होना अत्यंत आवश्यक है। कॉम्प्लीमेंट्री जीन का सर्वोत्तम उदाहरण मीठी मटर में पुष्पों के रंग में देखने को मिलता है। डब्ल्यू बेटसन और आर सी पुन्नेट ने अपने एक्सपेरिमेंट में श्वेत पुष्प वाले मटर के पौधे को श्वेत पुष्प वाले मटर के पौधे से जब क्रॉस करवाया, आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन करवाया, क्रॉस करवाया, तो एफ वन संतति में सभी पुष्प बैंगनी प्राप्त हुए। जब एफ वन पौधों से एफ टू संतति प्राप्त की गई तो रंगीन व श्वेत पुष्प वाले पादपों का फिनोटिपिक रेशियो क्रमशः नाइन इस टू सेवन प्राप्त हुआ। उनके अनुसार यह नाइन टू सेवन का अनुपात भी सामान्य द्विसंकर संकरण के phenotypic ratio nine is to three is to three is to one का ही एक स्वरूप है, जिसमें केवल एक लक्षण के रूप में पुष्प का रंग ही लिया जाता है, परंतु जिसमें दो प्रकार के पादप प्राप्त होते हैं। आप देखिए पुष्पों में रंग, ये जो आप देख रहे हैं, जो बैंगनी रंग देख रहे हैं, पुष्पों में जो बैंगनी रंग है वो एंथोसाइनिन के कारण होता है। यह रंजक अपने पूर्ववर्ती पदार्थों क्रोमोजन से उत्पन्न होता है। एक जीन कैपिटल सी, कैपिटल सी रंगीन पदार्थ क्रोमोजन के लिए उत्तरदायी होता है, तो दूसरी जीन कैपिटल पी उस एंजाइम को सक्रिय करने के लिए आवश्यक है जो क्रोमोसोम को एंथोसाइनिन में परिवर्तित करता है। जब ये दोनों आवश्यक पदार्थ यानी एंजाइम प्लस क्रोमोजन कारक उपस्थित होंगे तभी पुष्प का रंग बैंगनी होगा।
पुष्प के रंगीन होने के लिए दोनों जीनों कैपिटल सी और कैपिटल पी का प्रभावी होना अनिवार्य है। दोनों जीन्स में से किसी एक की भी अनुपस्थिति में पुष्प रंगीन न होकर श्वेत होगा।